Namaskaar dosto, आज मैं फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूं। दोस्तों, ये आज की वीडियो आपके सभी एग्जामों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखिए, श्री श्याम सरन नेगी कौन थे? तो दोस्तों इसका आंसर है स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता। श्री श्याम सरन नेगी जो है स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता थे। इन्हें उन्नीस सौ इक्यावन में स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता होने का श्रेय जाता है। पहली लोकसभा के चुनाव वैसे तो उन्नीस सौ बावन में हुए थे, परंतु किन्नौर के हिमाच्छादित क्षेत्र होने के कारण यहाँ पहले ही चुनाव करवा दिए गए थे और श्री श्याम सरन नेगी जी जो है वोट डालने वाले पहले व्यक्ति बने थे। उन्हें 2010 को मुख्य सचिव आयुक्त श्री नवीन चावला द्वारा जो है सम्मानित भी किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, पहाड़ी बुलबुल कहकर किसे पुकारा जाता था? इसका जो आंसर है पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम। दोस्तों पहाड़ी बुलबुल कहकर जो है बाबा कांसीराम जी को कहा जाता था। दोस्तों सरोजनी नायडू ने जो है बाबा कांसीराम को बुलबुल कहकर संबोधित किया था। गडरिया जनसभा में जो है पंडित नेहरू ने उन्हें पहाड़ी गांधी का नाम दिया था। और जब भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को जो है फांसी मिली थी, उसके बाद से इन्होंने जो है आज़ादी तक काले कपड़े पहनने का निर्णय लिया था। अगला प्रश्न देखते हैं, धामी गोलीकांड का नेतृत्व किसने किया था? धामी गोलीकांड का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका आंसर है भागमल सोठा। दोस्तों ये जो धामी गोलीकांड था ये हिमाचल प्रदेश गोलीकांड की जो है पहली घटना थी और यह गोलीकांड जो है उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। यदि आपसे जो है पूछा जाए कि धामी गोलीकांड कब हुआ था, का आंसर होगा 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। ये जो धामी है ये शिमला जिले में पड़ता है। अगला प्रश्न देखिए, मेजर सोमनाथ शर्मा कौन थे? दोस्तों मेजर सोमनाथ शर्मा जो है प्रथम परमवीर चक्र विजेता थे। आ, मेजर सोमनाथ शर्मा जो है कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी बटालियन की डेल्टा कंपनी के कमांडर थे। इन्हें जो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा मरणोपरांत भारत का सर्वोच्च वीरता सम्मान परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। और मेजर सोमनाथ शर्मा जी जो थे हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले से संबंधित थे। अगला प्रश्न देखिए, कुलूत देश की कहानी किसकी रचना है? तो इसका आंसर होगा लाल चंद्र प्रार्थी। दोस्तों कुलूत देश की कहानी जो है लाल चंद प्रार्थी जी की जो है रचना थी। तो लाल चंद प्रार्थी ने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में भी जो है भाग लिया था। इनका जन्म जो है कुल्लू के नगर में हुआ था और ये जो लाल चंद प्रार्थी जी थे कुल्लू के बनने वाले पहले व्यक्ति भी थे।
अगला प्रश्न देखिए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने वाले एकमात्र हिमाचली कौन थे? तो इसका आंसर होगा मेहरचंद महाजन। दोस्तों मेहरचंद महाजन जी का जन्म जो है तेईस दिसंबर 1889 को कांगड़ा के नगरोटा में हुआ था और वह 1954 में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे। अगला प्रश्न है, शेड्यूल्ड ट्राइब हिमाचल प्रदेश किताब किसने लिखी थी? तो इसका जो आंसर है ये है ठाकुर सेन नेगी। ठाकुर सेन नेगी ने जो है शेड्यूल्ड ट्राइब हिमाचल प्रदेश किताब लिखी थी और इनका जन्म जो है 1989 में किन्नौर के सौंग में हुआ था। वह दो बार विधानसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। अगला प्रश्न देखिए, उसने कहा था किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो इसका आंसर होगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी। दोस्तों गुलेरी जो है हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध लेखक, कहानीकार, गीतकार व समीक्षक थे। इनका जन्म जो है जयपुर में हुआ था, लेकिन पैतृक गांव जो है इनका कांगड़ा का गुलेर था। सुखमय जीवन, बुद्ध का कांटा इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, कविराज के नाम से किसे जाना जाता था? इसका आंसर है पंडित पद्मदेव। दोस्तों पंडित पद्मदेव जी को जो है कविराज के नाम से जाना जाता था। इन्होंने जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन तथा भारत छोड़ो आंदोलन में भी भाग लिया था। इन्होंने 1946 में Himalayan hill state regional council का गठन किया था। इन्होंने सुकेत सत्याग्रह का नेतृत्व भी किया था। यह हिमाचल की पहली कांग्रेस सरकार के पहले गृह मंत्री भी थे। अगला प्रश्न देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा पार्क कौन सा है? तो दोस्तों इसका नाम है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। दोस्तों ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है कुल्लू जिले के तीर्थन में स्थित है। यह 1984 में बनाया गया था और 1999 में इसे जो है राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था। इस पार्क को जो है 2014 में यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में भी सम्मिलित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र शिमला जिले के किस स्थान पर स्थित है? तो इसका जो आंसर है ये है कुफरी में। अगला प्रश्न देखिए, प्रदेश में किस स्थान पर पत्थर का खेल नामक सुप्रसिद्ध मेला लगता है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा हलोग में। दोस्तों शिमला से लगभग 30 किलोमीटर दूर जो है हलोग में यह मेला लगता है और इस मेले में जो है दो गुटों के बीच यह पत्थर का खेल खेला जाता है। कहा जाता है कि पुराने समय में यहाँ नरबलि भी दी जाती थी, परंतु अब यह प्रथा जो है नष्ट हो गई है और अब यह यहाँ जो है पत्थर का खेल खेला जाता है। और ये जो हलोग है ये शिमला जिले में स्थित है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।